नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel aiparcharcha। तो जैसा कि आप जानते हैं कि मैं अक्सर जो है वो जो भी रिसेंट के पॉपुलर इंस्टाग्राम अकाउंट होते हैं उन पे रिसर्च करता रहता हूं। तो ये अकाउंट मुझे बहुत ही यूनिक लगा, जहां पर आप देख सकते हैं कि इस बंदे ने सिर्फ 39 पोस्ट करके जो है वो 3 लैक्स के अराउंड जो है वो फॉलोअर्स गेन कर लिए हैं। और बात करें अगर इसके कंटेंट की, तो ये टोटली जो है वो एआई जनरेटेड है और ये जो है वो आप भी कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको इसकी कुछ रील्स जो है जो कि बहुत पॉपुलर हो रही है लोगों में, मैं वो एक आध आपको सुनाने की कोशिश करता हूँ।
एक बार एक चिड़िया ने मधुमक्खी से पूछा कि तुम इतनी मेहनत से शहद बनाती हो और इंसान आकर उसे चुरा ले जाता है, तो तुम्हें बुरा नहीं लगता? तो इस पर मधुमक्खी ने बहुत ही सुंदर जवाब दिया, इंसान मेरा शहद तो चुरा सकता है, मगर वो कभी मेरे शहद बनाने की कला नहीं चुरा सकता। निष्कर्ष, कोई भले कितनी भी स्मार्ट क्यों ना हो, वो सिर्फ आपके काम को कॉपी कर सकता है, लेकिन आपके टैलेंट को नहीं।
तो देखा दोस्तों आपने कितनी आसानी से, और अगर इसकी देखिए व्यूज़ की बात करें, 1,33,000 व्यूज़, 88 के, 122 के, 2.4 मिलियन। तो आप देख सकते हैं कि कितनी तेज़ी से जो है वो इस इंस्टाग्राम अकाउंट ने जो है वो फॉलोअर्स गेन किए हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं भी आपको जो है वो कैसे इस तरह की वीडियोस बनानी है मैं वो आपको बताऊंगा, हर एक चीज़ डिटेल में बताऊंगा और सब कुछ जो है वो फ्री होने वाला है दोस्तों। इसके लिए कोई भी आपको जो है सब्सक्रिप्शन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो इसके लिए जो सबसे पहला स्टेप आता है वो ये कि हमें जो है वो स्टोरीज़ ढूंढनी पड़ेंगी, ऐसी इंटरेस्टिंग स्टोरीज़ जिसको लोग जो है वो कुछ सुनने के लिए तैयार हों और जिसमें कुछ ना कुछ जो है वो मोरल छुपा हो, ठीक है ना। तो ऐसी स्टोरीज जब मैं सर्च कर रहा था, देखिए दोस्तों मैंने इंटरनेट पर सर्च करा तो कई सारी स्टोरीज़ मुझे यहाँ पर मिली। देखिए उम्मीद की रोशनी, ईमानदारी की मानता है, तो इस टाइप की बहुत सारी स्टोरीज़ मिली। तो सर्च करते समय मुझे ये वाली जो स्टोरी थी शेक ऑफ योर प्रॉब्लम, ये मुझे थोड़ी सी अच्छी लगी, थोड़ी सी यूनिक थी। तो मैंने क्या करना है, मैंने इसको यहाँ से, अभी ये चूंकि ये जो है वो प्रॉपर इंग्लिश में, बट मुझे जो वीडियो बनानी है वो hindi में बनानी, तो मैंने इसको यहाँ से कॉपी करा पूरा और मैं आ गया अपने चैट जीपीटी अकाउंट पे दोस्तों, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए मैंने उसी स्टोरी को पेस्ट किया और मैंने इसको बोला कि राइट दिस, ये देखिए दोस्तों मैंने इसको बोला कि write this in Hindi language, ठीक है ना। तो जब मैंने इसको, इसको ऐसा बोला तो देखिए इसने पूरी की पूरी स्टोरी मुझे लिए जो है वो hindi में लिख के दे दी। इसके बाद मैं आया वर्ड फाइल में, मैंने इसको कॉपी करा और जो थोड़ा बहुत मैंने इसको अपने आप पढ़ के देखा, जहाँ पे थोड़े बहुत करेक्शन जो करने थे, जैसे आप देख पा रहे होंगे कि आदमी का, ठीक है ना, गधा गहरी खाई में गिर गया, तो जैसा जो भी मुझे करना था वो मैंने इसको यहाँ पर इसमें थोड़ा बहुत चेंजेस कर लिए दोस्तों। उसके बाद अब जो दूसरा काम आता है हमारे पास वो ये कि हमें इस टेक्स्ट से ऑडियो बनानी होगी, ठीक है ना। तो वो भी जो है वो हम करने वाले हैं बिल्कुल फ्री में दोस्तों। तो इस टूल के बारे में मैं बहुत सारी वीडियोस में अपने बना चु-, बता चुका हूँ और अगर आपको फिर से देखना है तो मैं इसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, आप वहाँ से एक बार देख लीजिएगा कि कैसे इस पर जो है हम वो बनाते हैं टेक्स्ट टू स्पीच, वो भी बिल्कुल फ्री दोस्तों, ठीक है ना। तो वहाँ से आप जब देखेंगे तो यहाँ से मैंने इस टेक्स्ट को स्पीच में कन्वर्ट कर लिया दोस्तों। मैं आपको एक बार दिखाता हूँ, ये देखिए दोस्तों, एक बार मैं आपको प्ले करके सुना देता हूँ उसको, ठीक है ना।
एक आदमी का गधा गहरी खाई में गिर जाता है और बहुत कोशिश करने।
तो देखा दोस्तों आपने इस टूल की हेल्प से ये सभी के लैपटॉप में आपके अवेलेबल है, आपको कोई सब्सक्रिप्शन नहीं लेना और ये कम्प्लीटली फ्री है। इसके बाद मैंने क्या करा, यहाँ से मैंने इसको जो है वो फाइल डाउनलोड कर ली, ठीक है। अभी हमारे पास क्या हो गया, हमारे पास स्टोरी हो गई और हमारे पास जो है वो हमारी ऑडियो फाइल जनरेट हो गई। अब मैं जो है, अब हमें चाहिए कि अगर एक मैं वीडियो बनाना चाहता हूँ तो उसके लिए मुझे इमेजेस चाहिए होंगी, कुछ वीडियोस चाहिए होंगी, ठीक है ना। तो चूंकि हम जो वीडियो बना रहे हैं वो कम्प्लीटली एआई जनरेटेड है, तो फिर से अगेन जो है वो मैं आया चैट जीपीटी के पास। तो चैट जीपीटी पे आ करके मैंने इससे पूछा suggest me few image idea that I can showcase while making my videos, ठीक है ना, please tell me scene wise. मैंने इसको बोला कि भाई मुझे कुछ इमेज आइडियाज़ बताओ और मुझे जो है वो सीन वाइज बताना तुम, ठीक है ना। तो उसने बोला ठीक है। देखिए वो फिर इसने जो है वो hindi में लिखना स्टार्ट कर दिया, बट उसको मैंने बोला कि please write in English, one second. तो देखिए यहाँ पर उसने जो है वो हर एक सीन वाइज दोस्तों, ठीक है ना। देखिए सबसे पहला सीन क्या है, scene of the man and donkey, donkey sorry falling into the pit, ठीक है ना। अब यहाँ पर मेरे पास सब एक इमेज के लिए प्रॉम्प्ट आ गया, ठीक है ना। अब दूसरा काम जो हमें करना है, अब हमें इस प्रॉम्प्ट की हेल्प से इमेजेस बनानी होगी और उसके लिए जो है वो हमने, मैंने हेल्प जो ली वो लियोनार्डो डॉट ए आई की ली, ठीक है ना। तो अगर आपको ये भी नहीं पता कि लियोनार्डो ए आई पे कैसे काम करते हैं तो उसके लिए भी जो है वो मेरे चैनल पे वीडियो है और ऊपर आई बटन पे भी मैं ऐसी वीडियो डाल रहा हूँ, वहाँ से जाकर के देख सकते हैं दोस्तों। ये भी टूल बिल्कुल फ्री है और बहुत आसान है दोस्तों। प्लीज़ घबराइएगा मत इतने टूल लग रहे हैं, ये वो बहुत सिंपल है दोस्तों, या आधे घंटे में आप आराम से जो है वो एक रोज़ एक वीडियो बना सकते हैं, ठीक है ना। तो इसके बाद अब मैंने तो क्या करा कि यहाँ पर मैं जो है वो आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ एक मिनट, वन सेकेंड। ये देखिए दोस्तों, मैं एक एक चीज़ है यहाँ से देखिए, a donkey falling into the deep dry wall, watching, watching upside with disappointment and emotion, ठीक है ना। ये जो वहाँ का प्रॉम्प्ट था मैंने वहाँ से प्रॉम्प्ट कॉपी किया और मैंने यहाँ पर इसको सिंपली पेस्ट कर दिया और मैंने जनरेट पे क्लिक किया। तो आप देख पा रहे होंगे कि मुझे देखिए इस तरह की इमेजेस बनती गई। तो ऐसे ही जो है दोस्तों मैंने यहाँ पर, रुकिए मैं आपको एक मिनट बैक करके दिखाता हूँ। ये देखिए पर्सनल फीड में मैं अपनी जब जाऊँगा तो यहाँ पर अब देखिए दोस्तों ऐसे ही देखिए ये जो प्रॉम्प्ट अभी मैंने आपको बताया था, मैंने वहाँ से प्रॉम्प्ट कॉपी किया, यहाँ पर किया, तो इस तरह की इमेज बन गई, ठीक है ना। फिर अगेन ऐसे ही मैं जो है वो बहुत सारे प्रॉम्प्ट मैंने डाले, ठीक है ना। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए यहाँ पर इसको गधे को जो है वो गिरते हुए दिखाया मैंने और यहाँ पर जो है वो गधा उसके अंदर फंसा हुआ है, ठीक है ना। तो हर एक इमेज जो कि मुझे यहाँ पर जिसके लिए चैट जीपीटी से प्रॉम्प्ट देखिए यहाँ पर मिलता गया, scene of the man efforts to rescue the donkey, यहाँ पर मैन जो है वो कोशिश कर रहा है उसको रेस्क्यू करने की, तो उसके लिए भी जो मैंने यहाँ पर इमेज बनाई हुई है, ठीक। वन सेकेंड में दिखाता हूँ आपको।
ये देखिए दोस्तों, ये यहाँ पर इस इमेज में भी बहुत कोशिश कर रहा है। इस इमेज में देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस वाली इमेज में वैसा लग रहा है कि हाँ भाई वो बहुत मेहनत कर रहा है। तो ये देखिए इमेज शोइंग द, इसका आप प्रॉम्प्ट पढ़िए, image showing the man attempting to pull the donkey out of the pit, highlighting his struggle and determination. ये सारे जो प्रॉम्प्ट थे वो मुझे मिले थे चैट जीपीटी से। देखिए ये देखिए दोस्तों ये वाला, ठीक है ना, मैंने सिंपली वहाँ से इसको उठाया और वहाँ पे इसको पेस्ट किया और जनरेट पे क्लिक किया और इमेजेस जो है मुझे वहाँ से मिल गई। तो ऐसी जो है वन सेकेंड, ऐसी कई सारी इमेजेस जो है वो मैंने बना ली। दोस्तों आपको जो है कई सारी इमेजेस चाहिए होंगी, कम से कम एक वीडियो अगर आपको एक मिनट की बनानी है तो आपको तीस, पच्चीस तीस इमेजेस जो है वो बनानी पड़ेंगी। देखिए जैसे कि मैंने यहाँ पर भी जो है बना रखा है, ठीक है ना। और आपको इमेज बनाने के लिए जो है भी आप चूँकि रील्स बनाएंगे, ठीक है ना, तो आपको जो साइज़ यहाँ पर लेना है, देखिए नीचे जब आप आएंगे one second A I image generation में हम जाएंगे तो यहाँ पर जो आपको साइज़ लेनी है देखिए दोस्तों, ठीक है ना, वो यहाँ पर देखिए मैंने नाइन बाई सिक्सटीन ले रखा है, ठीक है ना, जिससे कि हमें यूट्यूब या फिर इंस्टा शॉर्ट्स के लिए ही, सॉरी इंस्टा रील्स के लिए ही वो साइज़ मिल जाएगा, ठीक है ना। इस तरीके से करने के बाद अब यहाँ से जितनी चाहे उतनी इमेजेस जो है वो बना सकते हैं। अगर आपको लगता है कि जो चैट जीपीटी आपको प्रॉम्प्ट दे रहा है उसमें नहीं बन पा रही, तो आप थोड़ा बहुत अपना कॉमन सेंस लगाइए, उसमें थोड़े प्रॉम्प्ट और ऐड करिए, तो आपकी इमेजेस जो हैं वो दोस्तों बन जाएंगी, जैसे कि मैंने आपको दिखाया अभी, ठीक है ना। तो हम, मैंने भी जो है वो ऐसे ही सारी इमेजेस आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ये सारी इमेजेस को ही मैंने उस वीडियो में यूज़ किया, जिसको मैं अभी आपको प्ले करके भी एट द एंड दिखाऊंगा वो कैसी बनी है, ठीक है ना। ये देखिए दोस्तों, ये सारी इमेजेस मैंने यहाँ से बना ली। अब इमेज बन गई हमारी। अब अगली चीज़ जो मुझे करनी है वो इस इमेज को, उस ऑडियो फाइल को साथ में रख के इसको एडिट करना है, ठीक है ना। तो उसके लिए जो मैंने हेल्प ली है वो कैनवा की ली है, ठीक है ना। तो देखिए अब मैं आ गया कैनवा पे। मैंने क्या करा है, मैं आपको स्टार्ट थोड़ा सा बता देता हूँ। वैसे तो एडिटिंग है ये आप लोगों को आती होगी, आप बहुत से लोगों को, बट स्टिल, ठीक है ना। यहाँ पर जब हम आएंगे तो मैं गया इंस्टा रील पे, ठीक है ना, और वन सेकेंड देखिए इस तरीके का कुछ पेज आता है यहाँ पर, ठीक है ना, ठीक है। अब आपको यहाँ पर सिर्फ ऐड पेज करते जाने हैं और इसमें जो है वो आपको देखिए मैंने यहाँ पर वन सेकेंड अपलोड में आप जब जाएंगे तो देखिए मैंने सारी इमेजेस जो हमने बनाई थी लियोनार्डो डॉट ए आई की हेल्प से उसको यहाँ पर देखिए मैंने अपलोड कर लिया दोस्तों, ये देखिए, ठीक है ना। इसी इमेजेस का जो है वो मैं यूज़ करूँगा, ठीक है ना। और मैंने जो एम पी थ्री फाइल हमने जो बनाई है, जो टेक्स्ट टू ऑडियो वाली कन्वर्ट करी है, ठीक है ना, वो भी मैंने यहाँ पर, ठीक है ना, अपलोड कर रही थी। सॉरी वन सेकेंड, यहाँ पर देखिए ऑडियो फाइल में ये देखिए ये वाली वीडियो, सॉरी ऑडियो जो है यहाँ पर है, इसको मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं इसको ऐड कर दूंगा दोस्तों। देखिए ये यहाँ पर ऐड हो गई है इस तरीके से, ठीक है ना, ये हो गया। अब बस मुझे हर ऑडियो को सुनते जाना है और जहाँ जहाँ पर भी ऑडियो जो जो बोल रहा है देखिए उसी तरह से मैंने यहाँ पर सारी जो है आपको मैं दिखाता हूँ इमेजेस को मैं डालता गया, ठीक है ना, सीन ऐड कर करके ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर आप सीन ऐड करेंगे और जो भी वो बोल रहा होता है उससे रिलेटेड जो भी आपके पास इमेज यहाँ पर अवेलेबल है आप उसको ऐड करते जाएंगे, ठीक है ना। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ एक मिनट।
एक आदमी का गधा गहरी खाई में गिर जाता है और बहुत कोशिश करने के बाद भी वह
तो देखा दोस्तों आपने इस तरीके से हम इसको जो है वो एडिट कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने जो है वो ट्रांजिशन लगा दिए हैं, जो भी दो दो हमारे सीन्स हैं उसके बीच में आप यहाँ पर जब क्लिक करेंगे तो वन सेकेंड आपको देखिए यहाँ पर ट्रांजिशन का ऑप्शन आपको मिलता है बहुत सारे। ये देखिए ये ऑप्शन, कोई भी ऑप्शन नहीं है, ये इस तरह का ट्रांजिशन स्लाइड वाइज चाहते हैं आप, सर्किल वाइज चाहते हैं, कलर वाइज चाहते हैं, लाइन वाइज चाहते हैं, तो जो बहुत सारे यहाँ पर आपको ऑप्शन है जो आप चाहे लगाना वो आप यहाँ पर लगा सकते हैं आराम से, ठीक है ना। साथ ही साथ मैंने ये जब कर लिया, ठीक है ना, और मैंने हमारी ऐसे ही मैं इसको करता गया पूरा end, end of the audio तक। देखिए यहाँ पर मैंने एक मिनट की ऑडियो थी और मैंने यहाँ तक इसको पूरा बना लिया, ठीक है ना। इसके बाद इसमें मैंने जो है वो ट्रांजिशन जहाँ जहाँ पर हो रहा था वहाँ पर मैंने कैमरा क्लिक की आवाज़ भी जो है इसमें ऐड करी है, ठीक है ना। तो इसके बाद चलिए मैं आपको फाइनल जो मेरी वीडियो बन के आती है वो एक बार सुनाता हूँ।
एक आदमी का गधा गहरी खाई में गिर जाता है और बहुत कोशिश करने के बाद भी वह उसे बाहर नहीं निकाल पाता है। उसने फिर निर्णय लिया कि उसे गधे को जिंदा ही दफनाना पड़ेगा और वो गधे पे ऊपर से मिट्टी डालने लगता है। गधा मिट्टी का भार महसूस करता है, उसे हटा देता है और उस पर कदम रख देता है। इसके बाद और मिट्टी डाली जाती है। गधा फिर से मिट्टी को हटा देता है और ऊपर कदम रखता जाता है। जितनी भी मिट्टी डाली जाती है गधा उसे हटा देता है और ऊपर कदम रखता जाता है। जितना भार डाला जाता है उतना ही गधा ऊपर उठता जाता है। दोपहर तक गधा हरियाली भरी घास के मैदान में चरने लगा है। मोरल ऑफ द स्टोरी, बहुत सारी मुश्किलें होकर भी जब तक हम सीखना और मुश्किलों को हराना नहीं छोड़ते तब तक हम हर एक समस्या को पार कर सकते हैं। जब हम सीखने और समस्याओं का सामना करने से नहीं घबराते तब हम हरियाली भरी पशुधन के मैदान में चरने की स्थिति में पहुंच सकते हैं।